अरे मेरी मैया प्यासे गए हैं भर तार ना सुनी मेरी पूर तार घर अंग ना सुनो करी गए हाँ भाया देखते हैं यह मलहार उस समय की है जिस समय भगवान स्री राम सेशा अबतारी लच्छमण सीता मैया के साथ मिजिस समय चौदे बर्स बनवास के लिए जाते हैं इधर उर्मिला रोने लगी है और अपने पती लच्छमण से दोनों हाथ जोड करके बार बार बिंती करती हैं लेकिन लच्छमण जिस समय नहीं माने हैं आज उर्मिला वो संद्या मैया से कहती है मैया अरे मेरी मैया प्यासे गए भर तार ना सुनी मेरी पूर तार घर अंग ना सुना करी गए और कहती है और मिला बगिया में जूला में तो जूलती मेरी मैया आज उर्मिला समझा करके बोली है मैया बगिया में जूला में तो जूलती मेरी मैया मेरी मैया जो काता देते भर तार ना सुनी मेरी पूर तार घर अंग ना सुना करी गए आज उर्मिला जिस समय को सल्या मेया के जिस समय हाथ जोड़ करके बिले कि बिले कर रोगिया को लोने लगी बहिया और कहने लगी है मैया तुम्हे नहीं मालम है सावन का महीना आया है दादुर पपीहा बोले बाघ में मेरी मैया मैया दादुर पपीहा बोले बाग में मेरी मैया और कहती है करसन अर मेरी मैया दिल में तो उठती ही लोर अर मेरी मैया प्यासे गए बहर कर ना सुनी मेरी पूर कर अर अंगना सुनो करी गए आज गुर्मिला बिलाब करती ही रो रही है और कह रही है अगर भगवान स्री राम होते बड़ी पहन सीता होती तो कितना सुन्दर धर आंगन लगता मैया और रोते हुई केबाब दे रही है और मिला और बोली मा बेना सीया होती तो जूलती मेरी मैया मैया अगर सीता बेहन होती तो कितना सुन्दर अंगन होता मा और समझा कर के बिलाब करती हुई या जूर्मिला कौसन्या मैया से बोली है बेना सीया होती तो जूलती मेरी मैया मेरी मैया जो काता देते भग दान खर यंगना सुना करी गए अरे मेरी मैया प्यासे गए बहरे तारे ना सुनी मेरी पुख बारे तारे ना सुना करी गए मैया प्यासे गए बहरे तारे ना सुनी मेरी पुख पारें पारें तना सुमा करीवे